जन सेना प्रमुख पवन कल्यान ने तेलगू देशम पार्टी से अपने गठ जोड पर YSR कॉंग्रिस प्रमुख और आंदरप्रदेश के सीम जगन मोहन रेडी के बयान का जवाब देते हुए कहा कि गठ जोड को कभी हलके में नहीं लेना चाहिए क्योंकि छोटी राजनेत समीती की मिसाल देते हुए बताया कि AIMIM सिर्फ साथ विधान सवा और एक लोग सवा छेत्र तक ही सीमित है लेकिन उनका दबदबा पूरे मुल्क में है जिस वजा से आज भारते राजनीती में AIMIM का महदवपून किरदार है देशम वंता MIM आवलोचिना विधानम नच्चिना नच्चक पोईना MIM उक्कोड 7 नियोच्क वर्गाल प्रजल निलबड़ते वाली प्रस्तावन वाली इम्पार्टेंस अट्लागे वूंदे MIM थे TRS, वग अपपोडि तलेंगाना राष्टर समिती, इपपोडि बारत राष्टर समिती चाला तक्कुवा, आरुस्तानालो, एडुस्तानालो, MLLL गे गिल्द्चकोनी अंधर प्रदेश के CM जगन मोहन रेडी ने एक्टर से राजनेता बने पवन कल्यार को पैकेज स्टार और चंदरबाबु नाइडू का गोदलिया बेटा कहते हुए कहा कि उनकी पाटी वेंटिलेटर पर है उन्होंने पवन कल्यार पे तेलगु देशम पाटी के लिए पैकेज के लिए काम करने का आरोप लगाते हुए कहा कि पवन कल्यार ने अपनी पाटी चंदरबाबु नाइडू को होल सेल में बेच दी है इदे चंदरबोबनेटि गारू इरोजन वेंटिलेर रिमीद उन्ना रूव आईना आयन पाटी रास्रम लोँ उन्न नूटडेब्ब या इदु स्थाना ललो तानु पोटी जेश्ते तान पाटी की जगनमोहन रेडी ने बाप टला जिले के निजाम पटनम में एक जन सबा को संबोधित करते हैं कहा कि टीडीपी और जन सेना में 175 सीटों पर सुतंत्र रूप से चुनाव लढ़ने की हिम्मत नहीं है लेकिन राजनेतिक अस्तित्व के लिए गटबंदन बनाने की कोशिश कर रहे हैं बता दे 2024 में जहां लोकसबा के चुनाव होने हैं तो वहीं आंदरपरदेश में भी विधानसबा चुनाव होगा और इसी को लेकर पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पर जम कर निशाना साध रहे हैं